नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं गुरु व शनि की युति जो कि मकर राशि में बनने जा रही है 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 के बीच में, उस युति का प्रभाव धनु लगन व वृश्चिक राशि के जातकों पर क्या पड़ेगा, इस वीडियो में हम विचार करेंगे। मैं इससे पूर्व भी गुरु व शनि की युति का प्रभाव आपको दे चुकी हूँ राशि के अकॉर्डिंग, पर मैंने ये विचार किया कि मैंने आपको केवल चंद्र राशि के आधार पर बताया था कि गुरु व शनि की युति 12 राशियों पर क्या प्रभाव देगी। लेकिन कई बार जातक के मन में प्रश्न आता है कि मेरी राशि तो ये है पर मेरा लगन अलग है, तो ऐसी स्थिति में मुझे क्या फल मिलेगा। इसलिए मैंने आपको ये ऑप्शन दिया कि अगर आप चाहें तो मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट कर सकते हैं कि आपका क्या कॉम्बिनेशन है, क्या लगन है, क्या राशि है, और उसके अकॉर्डिंग मैं आपको कुंडली बना के दूं जिससे आपको पता लगे ये गुरु व शनि की युति जो कि मकर राशि में बन रही है 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 के बीच में, इस युति का प्रभाव आप लोगों की लाइफ पे कितना पड़ने वाला है, कितना परसेंटेज आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलने वाला है। इसीलिए मैंने आज जो चयन किया है, मुझे एक ने कमेंट बॉक्स में कमेंट किया था कि मैडम मेरा धनु लगन है और वृश्चिक राशि है, मुझे इस गुरु व शनि की युति का क्या फल मिलेगा, तो इसका विचार हम इस वीडियो में कर रहे हैं। देखिए, जहाँ लगन होता है, लगन में 9 नंबर का अंक लिखा हुआ है। अगर आपके लगन में 9 नंबर का अंक लिखा हुआ है तो इसका मतलब आपका धनु लगन है। और अगर आपका चंद्रमा 8 नंबर की राशि में बैठा है, यानी चंद्रमा 12वां है आपका, तो इसका मतलब है आपका वृश्चिक राशि है। तो ये धनु लगन और वृश्चिक राशि की कुंडली है। इसको हम देखेंगे कि गुरु व शनि की युति इसमें आपको क्या प्रभाव देगी। धनु लगन में बात करें तो शनि महाराज आपके मकर राशि में बैठे हुए हैं और देवगुरु बृहस्पति जो भी जो है मकर राशि में आ जाएंगे 20 नवंबर 2020 को। देवगुरु बृहस्पति क्या करते हैं कि दूसरे, पांचवें, सातवें, नौवें और ग्यारहवें भाव का हमेशा बहुत बढ़िया फल देते हैं। इसलिए जब अब देवगुरु बृहस्पति जब दूसरे भाव में आ जाएंगे और आपका धनु लगन है तो आपके लिए बहुत पॉजिटिव स्थिति बन जाएगी। और साथ ही क्या होगा कि आपके धनेश शनि जो है स्वराशि के चल रहे हैं और वहाँ पे लग्नेश गुरु भी आ जाएंगे, तो लग्नेश और धनेश के बीच में एक नीच भंग राजयोग बनेगा और वो राजयोग जो है धन के भाव पर बनेगा। तो धन के लिए बहुत अधिक पोजीशन अच्छी है। अगर आपके कुटुंब में किसी प्रकार का कोई लड़ाई झगड़ा या विवाद हो रहा था, या कुटुंब में किसी प्रॉपर्टी वगैरह को लेकर कोई मैटर था, तो उन सब मैटर के लिए बहुत अच्छी पोजीशन है कि वो उन सब मैटरों से आप बाहर निकल जाएंगे। बहुत अच्छी पोजीशन आ जाएगी आपके लिए, क्योंकि यहाँ देखिए शनि की दृष्टि आपके एकादश भाव पर भी है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, शनि की दसवीं दृष्टि एकादश भाव पर है और यहाँ धनेश शनि की आपके लग्नेश गुरु के संग युति हुई है, जो नीच भंग राजयोग बना है, वो धनु लगन के लिए बहुत अधिक पॉजिटिव है, क्योंकि गुरु जो है दूसरे भाव का बहुत बढ़िया फल देते हैं। अब हम वृश्चिक राशि की बात करें। अब वृश्चिक राशि में क्या होगा कि 20 नवंबर को धनेश गुरु जो है तीसरे भाव में आ जाएंगी। तीसरे भाव का गुरु कोई इतना पॉजिटिव नहीं होता, क्योंकि तीसरे भाव का गुरु कई बार जो है काम के लिए परेशानी पैदा करता है। क्योंकि रीजन क्या है कि गुरु यहाँ पर आपके कुटुंब के भाव के स्वामी हैं और आपके पंचम भाव के स्वामी हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि आपका पंचमेश नीच का हो रहा है, पर तब भी आपके तीसरे भाव में नीच भंग राजयोग बन रहा है। ये जो तीसरे भाव में नीचे भंग राजयोग बन रहा है वो आपके लिए पॉजिटिव है और उसमें पॉजिटिविटी दे रहे हैं शनि महाराज, क्योंकि शनि महाराज आप जो फल देते हैं वो देते हैं अच्छा तीसरा, छठा और ग्यारहवें भाव का। और यह शनि महाराज तीसरे भाव में मकर राशि में बैठे हुए हैं, जो बैठे हैं 24 जनवरी 2020 से और 17 जनवरी 2023 तक रहेंगे। तो ये शनि महाराज यहाँ पे काफ़ी पॉजिटिव हैं। तो इसलिए ये मानना है कि यहाँ पे गुरु शनि दोनों पॉजिटिव हैं और यहाँ पर शनि महाराज भी पॉजिटिव हैं। गुरु की हल्की सी नेगेटिविटी वृश्चिक राशि के जातकों को लगेगी कि पंचमेश नीच का हो गया, जिसके कारण मान सम्मान में थोड़ी सी कमी और आपको संतान को लेकर कोई चिंता, प्रेम संबंधों में किसी प्रकार की बाधा और आपको अपने कार्यस्थल पर कोई परेशानी परेशान कर सकती है। लेकिन ओवरऑल अगर देखें तो ये गुरु शनि की युति का प्रभाव अगर आपका कॉम्बिनेशन धनु लगन और वृश्चिक राशि का है तो आपको 75 परसेंट के के लगभग आपको जो है रिजल्ट मिल जाएंगे पॉजिटिव। इसलिए मैंने लिखा है कि अगर आपका धनु लगन या वृश्चिक राशि है तो आप इस समय 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 के बीच में अपने कैरियर में आगे बढ़ सकते हैं। कैरियर में क्योंकि यहाँ पर गुरु की दृष्टि आपके दशम भाव पर होगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, तो ये कैरियर में आगे बढ़ने का समय है। और अगर आपका धनु लगन और वृश्चिक राशि है और आपके पास जॉब नहीं थी तो इस कॉम्बिनेशन में आपको जॉब मिल सकती है। और साथ ही क्योंकि तीसरे भाव में वृश्चिक राशि के ये योग बन रहा है, इसलिए अगर आप कोई ऑनलाइन काम करते हैं, मार्केटिंग का काम करते हैं, टूर एंड ट्रेवल्स का काम करते हैं, या आप क्रिएटिव राइटर हैं, या आप कोई सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं, या पत्रकारिता के क्षेत्र में हैं, तो ये समय जो है आपको काम को आगे बढ़ाने का समय है। साथ ही ये धनु लगन और वृश्चिक राशि है और आप अपने विवाह के लिए चिंतित थे तो ये समय आपके विवाह के लिए भी पॉजिटिव है। तो दर्शकों, इस तरीके से मैंने आपको बताने की कोशिश करी कि अगर आपका कॉम्बिनेशन धनु लगन या वृश्चिक राशि का है तो इस गुरु और शनि की युति जो मकर राशि में बन रही है उसका आपको 75 परसेंट रिजल्ट मिलेगा। तो दर्शकों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट बताइएगा, करके बताइएगा। और इसके साथ ही अगर आपका भी कोई कॉम्बिनेशन है और आप जानना चाहते हैं कि गुरु शनि की युति का प्रभाव आपके कॉम्बिनेशन पर क्या पड़ेगा तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगी कि आप सबके जितनी क्वेरीज है सबको शांत कर सकूं और सबके कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग वीडियो बना सकूं। और दर्शकों, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।